Delhi kitchen by Naaz में आपका इस्तकबाल है। आज हम आपके लिए लेकर आए हैं bheja fry masala recipe, जो बहुत ही डिलीशियस और मज़ेदार और टेस्टी रेसिपी होती है। हमने लिया है ये एक भेजा। इस ब्रेन को हमने इसके अच्छे से इसे साफ़ कर लिया था हमने। इसमें बहुत बारीक बारीक नसें होती हैं, तो इसे बहुत बारीकी के साथ साफ़ करना होता है। तो इसे हमने अच्छे से साफ़ करके इसे वॉश कर लिया है और कई पानी में इसे धोया है। तो अभी हम इसको एक दफ़ा और बॉईल करेंगे और उसके बाद हम इसे निकालेंगे। तो बॉईल करने के लिए हमें लेना है एक पैन। पैन में हम इसे ट्रांसफ़र कर देंगे। एक दालचीनी का थोड़ा सा टुकड़ा डाल देंगे हम इसमें और एक तेज़पात का पत्ता डाल देंगे।
हाफ टी स्पून हल्दी डाल देंगे।
और इसे थोड़ा सा पानी डाल के
हमें बस एक बॉईल लेना है और ज़्यादा इसे नहीं पकाना है। एक बॉईल लेके हम इसे निकाल लेंगे। भेजे में बॉईल आ चुका है अच्छे से, तो चलिए इसको हम एक प्लेट में निकाल लेंगे।
ये देखें, हमने भेजे को बॉईल कर लिया। बॉईल करने के बाद हमने प्लेट में से निकाल लिया है। तो इसमें जो हमारा सामान जाएगा वो कुछ इस तरह से है। हमने लिया है 1 टीस्पून धनिया, 1 टीस्पून हमने कुटी हुई लाल मिर्च ली है, हाफ टी स्पून हमने रेड चिली पाउडर लिया है, हाफ टी स्पून हमने गरम मसाला लिया है और हाफ टी स्पून हमने भुना कुटा ज़ीरा लिया है और हाफ टी स्पून हमने काली मिर्च का पाउडर लिया है और हाफ टी स्पून हल्दी। और हमारा लास्ट में जाएंगे थोड़ी सी हमने हरी मिर्च काटी 3 से 4 और थोड़ा सा हरा धनिया। एक टमाटर काट लिया है हमने, रफली चॉप कर लिया है बड़ा साइज़ का और 1 टीस्पून भर के हमने अदरक लहसुन का पेस्ट लिया है और हमने एक तेज़पात का पत्ता लिया है, हाफ टी स्पून ज़ीरा है और छोटा सा दालचीनी का टुकड़ा है। और हमने छोटे साइज़ की 2 प्याज और हमने रफली चॉप कर ली है, ये भी हमें हमारी इसी में जाएंगी।
2 टेबल स्पून हमने मस्टर्ड ऑयल को अच्छे से गर्म कर लिया था, तो इसमें हम भेजा डाल देंगे और भेजे को हम इसमें अच्छे से फ्राई करेंगे। और फ्राई करते टाइम हम इसमें जितने इसमें हमें कट लगाने हैं वो इसमें कट लगा देंगे, जितने बड़े बड़े हमें टुकड़े चाहिए। और बाद में जब हम इसे पकाएंगे थोड़ा बहुत हम उसमें भी कर लेंगे, लेकिन हम यहाँ पर इसे फ्राई करेंगे और ये फ्राई होने के बाद बहुत अच्छा टेस्ट देता है। तो यहाँ हम डालेंगे हाफ टी स्पून नमक, और नमक के साथ इसका टेस्ट और बढ़ जाता है। तो आप भी इसे एक दफ़ा डाल के इस तरह पका कर देखें।
देखिए, ये देखें इस तरह के से सारे कट कर लिए हैं चमचे की मदद से। आप चाहें तो प्लेट के अंदर छुरी से भी कर सकते हैं।
और ये जो झाग आ रहे हैं ये हमने bheja fry करा था तो इसलिए आ रहा है, आप इस पर बिल्कुल भी तवज्जो ना दें। प्याज हमें सॉफ्ट करनी है, लाइट पिंक होने तक, बस इतनी ही भूननी है हमें। 3 से 4 मिनट हो चुके हैं हमारे प्याज ब्राउन हुए हुए। देखें हमें इस तरीके से बस ऐसे ही चाहिए, क्योंकि झाग की वजह से हमारे को दिख नहीं रही है प्याज, तो ये इस तरीके से हमें इतनी ही लाइट पिंक चाहिए थी। अदरक लहसुन का पेस्ट ऐड कर देंगे, इसे भी अच्छे से भून लेंगे कच्ची स्मेल ख़त्म होने तक।
अदरक लहसुन का पेस्ट हमारा अच्छे से भुन चुका है, तो अब हम इसमें टमाटर ऐड करेंगे।
हाफ टी स्पून हमने भेजे में डाल दिया था फ्राई होते थे, और हाफ टी स्पून हम यहाँ डाल दिया।
2 मिनट के लिए हम यहाँ लीड लगा देंगे ताकि हमारे टमाटर सॉफ्ट हो जाए। 2 मिनट हो चुके हैं, तो चलिए हम अपने टमाटर चेक कर लेते हैं। तो टमाटर हमारे अच्छे से भुन चुके हैं, तो हमारे जो ड्राई मसाले हैं तो हम इसमें ऐड कर देंगे।
एक बूंद डाल के और भुनाई कर लेंगे इसकी मसाले की, इससे मसाला हमारा अच्छे से भुन जाएगा।
मसाला अच्छे से हमारा भुन चुका है, तो हम भेजा ऐड कर देंगे और भेजे को मसाले के साथ 1 से 2 मिनट तक अच्छे से भूनेंगे। और ये जब हमारा अच्छे से भुन जाएगा तो इसमें हम ग्रेवी के लिए पानी ऐड करेंगे। ये गया थोड़ा सा हरा धनिया और थोड़ी सी हमारी हरी मिर्च जो हमने कट की थी। यहाँ भेजे में हम 1 गिलास पानी डालेंगे ग्रेवी के लिए, लेकिन आपको जितनी ग्रेवी चाहिए आप उतना पानी ऐड कर सकते हैं। अब हम इसकी लीड लगा के 5 मिनट के लिए लो फ्लेम पे कुक करेंगे।
ये देखिए माशाल्लाह हमें इतनी ही ग्रेवी चाहिए, आप चाहे तो खुश्क कर लें। ये देखिए भेजा हमारा हो गया है तैयार। हम गैस की फ्लेम ऑफ कर देते हैं और आइए चलिए इसे सर्व कर लेते हैं।
तो हम थोड़ा सा हरा धनिया इससे गार्निश कर लेते हैं। ये देखें माशाल्लाह हमारे bheja masala की recipe आपको पसंद आई है तो आप भी इसे बनाएं, खाएं और खिलाएं। ये चपाती और तंदूरी रोटी के साथ बहुत मज़े की लगती है। हमारी वीडियो आपको अगर पसंद आती है तो प्लीज़ हमारी वीडियो को शेयर करें, लाइक करें, कमेंट्स करें। दुआओं में याद रखें, चैनल को सब्सक्राइब करें। अल्लाह हाफिज़।